आत्मा और चित्त में क्या अंतर है? आत्मा का उद्गम स्थान क्या है? क्या आत्मा अच्छी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है? इन सब प्रश्नों का जवाब ढूँढने की कोशिश करेंगे। तो मित्रों, जो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ब्राह्मण में दो तरह की तत्व हैं। एक तत्व है जिसको हम कहते हैं शिवचित और दूसरी जो तत्व है उसको कह दी प्राण शक्ति। चित्त रहता है स्थिर, प्राण आक्षिप्तो भुंज दंडे यथा उच्चलती कंदुक, उठता बैठता गिरता उठता, दाएँ बाएँ ऊपर नीचे दिग दिशा में घूमता रहता है। अंततः न चित्त कहीं जाती है और न प्राण कहीं जाती है। एक एटम का जो न्यूक्लियस है वो स्थित केंद्रित रहता है मध्य में उस एटम के। उसी प्रकार जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इर्द गिर्द घूमते तो हैं, पर अंततः वो न्यूक्लियस के अराउंड ही रहते हैं। तो जो काली की शक्ति है वो है इलेक्ट्रॉन की शक्ति, और जो न्यूक्लियस की स्थिरता है, स्टेबिलिटी है, वो है शिवचित। एक दूसरे को आकर्षित करते रहते हैं, एक दूसरे में घुलते मिलते रहते हैं। तो चित्त में आपने प्राण जोड़ दिया तो ब्रह्मांड ब्राह्मण बन गया। तो आत्मा में आत्मा कहाँ से आई? देखिए, ये चित्त और आत्मा बहुत मिलते जुलते स्वरूप हैं। चित्त से ही आत्मा बनती है और जब आत्मा के सारे कार्यकलाप खत्म हो जाते हैं, कार्य बंधन मिट जाते हैं, कर्म बंधन, तो वो फिर से चित्त स्वरूप में परिणत हो जाती है। तो पहले समझे कि चित्त आत्मा क्यों बनती है। जब कृष्ण ने बताया है कि दो तरह के संसार हैं, व्यक्त और अव्यक्त। अव्यक्तादिनी भूतानी व्यक्तम मध्यानि भारता अव्यक्ता विधान तत्र का परिदेवना। अव्यक्त से शुरू होती है, मध्य में व्यक्त होती है और अंततः फिर अव्यक्त हो जाती है। और ऐसे ही साइकिल्स चलते रहते हैं, क्रिएशन सृष्टि और प्रलय डिस्ट्रक्शन के।
तो ब्राह्मण में जब क्रिएशन होता है तो सारा भार प्राण उठा लेती है अपने ऊपर, सृष्टि करने की। तब प्राण बन जाती है प्रकृति। प्रकृति में होती है माया, जो क्रिएट करती है डेल्यूजन या मुड्ढा, और गुना, जो क्रिएट करते हैं इन्फ्लुएंसिंग एसोसिएशंस या मटेरियल मोड्स ऑफ़ नेचर। तो क्योंकि अव्यक्त ब्राह्मण में प्राण चित्त में ही विलीन है, वो चित्त में हल्की <clears throat> वाइब्रेशन क्रिएट करता है, कंपन क्रिएट करता है, और इस कंपन से जो सुस्थित चित्त है वो भी थोड़ा आवेग में आ जाता है। और एक तरह की संपर्क के कारण चित्त में एक जिज्ञासा उठती है। चित्त जो कि अवेयरनेस का रूप है, उसमें एक उत्कंठा, एक इच्छा जागृत होती है कि प्राण क्या है जो चारों तरफ, क्योंकि वो सब कुछ देख रहा होता है, विटनेसर, ऑब्जर्वर, सब दृष्टा है वो वो सब कुछ को एक्सपीरियंस कर रहा होता है अवेयरनेस के माध्यम से। परंतु जब प्राण उसके इर्द गिर्द घूमती है, उसमें घुसती है और निकलती है चित्त से, तो चित्त में आवेग आ जाता है। ये आवेग है, एक उत्कंठा है, जानने की इच्छा है, जिज्ञासा है। तो यहाँ पर जो चित्त शांति से एंजॉयमेंट या फिर आ, सारे सुख, आनंद की अनुभूति कर रहा था, वो अचानक से जिज्ञासा के स्वरूप में चला गया। Peace has been replaced by curiosity. This is the first crackdown in the structure of Chitta. शांति को हटाकर जिज्ञासा चित्त में घुस चुकी है और ये पहली दरार है चित्त के अंदर। अब ये चित्त सत्य आनंद नहीं रहा। सत्यचित आनंद के स्वरूप में वो चारों तरफ देखता था, पर रमता था अपने अंदर की खुशी से, अपने अंदर की दृष्टि से। जब वो बाहर की दृष्टि को देखता है और उससे विचलित नहीं होता है, तब वो सच्चित आनंद है। जब वो बाहर की आ, सारे कार्यकलापों को देखता है प्राण के, और उससे उसमें उत्कंठा या एक जिज्ञासा जागृत होती है, तब उसकी शांति भंग हो जाती है। अब उसके आनंद का माध्यम शांति ना होकर जिज्ञासा होता है, और जिज्ञासा शीघ्र एक इच्छा में परिणत हो जाता है।
तो ये जब जिज्ञासा उठती है, तब चित्त, वो चित्त जो कि सच्चित आनंद का स्वरूप था, शांति स्वरूप आनंद था, वो अब जिज्ञासा से प्रेरित होकर प्राण के साथ सृष्टि में जाने को तैयार हो जाता है। जब ये हिच हाइकर चित्त प्राण के साथ, क्योंकि प्राण तो उठती बैठती गिरती उठती हमेशा डायनेमिक, वाइब्रेंट, मूवमेंट प्रोन रहती है, वो उसके साथ अव्यक्त से व्यक्त सृष्टि संसार में आता है, तब वो एक आत्मा के रूप में आता है। इसीलिए चित्त और आत्मा में स्वरूप का अंतर है, तत्व का अंतर ज्यादा नहीं है। आत्मा का भी परम तत्व आनंद है और चित्त का भी परम तत्व आनंद है, पर आत्मा बहिर्मुखी हो चुकी है इस समय और चित्त शिव चित्त के रूप में वस्तुतः हमेशा अंतर्मुखी होकर शांति को लेकर अपने अंदर आनंद की अनुभूति करता है। तो जिज्ञासा ने इच्छा को जन्म दिया और इच्छा के कारण व्यक्त ब्राह्मण सृष्टि में प्रकृति प्राण के, प्राण के साथ सटकर घुस गया इस सृष्टि में। इस समय प्राण खुद ही जो परिणित होती रहती है प्रकृति बन चुकी है और चित्त आत्मा बन चुकी है। अब क्योंकि जिज्ञासा उत्कंठा थी कि इसको, इसकी अनुभूति करें, जो पहले अव्यक्त रूप में प्राण चित्त में समाये हुए था, अब चित्त प्राण में समा गया है। इसीलिए जहां जहां प्राण जाती है चित्त उसके साथ हो लेता है। पर अब इस चित्त को हम लोग, क्योंकि इसमें थोड़ी जिज्ञासा, इच्छा पूर्ति हो आ चुकी है, इसीलिए इसको आत्मा कहेंगे। इसको चित्त हम लोग नहीं कहेंगे क्योंकि उससे फिर कंफ्यूजन क्रिएट होता है। तो ये आत्मा क्या करती है? पहली जन्म है इसका, तो ये पहली बार जिज्ञासा से इच्छा में आ चुकी है। तो जिज्ञासा जब उसमें आई थी तब भी उसमें अवेयरनेस था। वो जिज्ञासा एक ज्ञान का रूप है। इसीलिए ये जो आत्मा है, ये इसके ऊपर इसने एक, एक अपने ऊपर एक परत बनाई है जिसको कहेंगे ज्ञानमयी शरीर। इसमें वो स्मरण शक्ति रखती है, इसमें वो अनुसंधान, एनालिसिस, कॉन्टेम्पलेशन ऐसी ताकतें रखती है। तत्पश्चात क्योंकि उसकी जिज्ञासा थी, जिज्ञासा इच्छा में परिणत हो चुकी थी, तो ये जो ज्ञानमयी कोश है, इसके ऊपर एक और कोश या परत बनती है, जिसको हम कहते हैं मनोमयी कोश। मनोमयी कोश में नाना प्रकार के इच्छाएँ हैं। इच्छा है जिज्ञास, जिज्ञासा से जागी है और इच्छा है प्राण को समझने की, प्राण को अनुभूति करने की। जो चित्त केवल अवेयरनेस और इंट्रोस्पेक्शन और आ, अपने अंदर शांति खोजता था, विहाय कमान्य सर्वान पुमांस चढ़ती निष्प्रिया, क्रेविंग फ्री होकर, वो अब जिज्ञासा के चक्कर में आनंद अनुभूति करने के लिए बहिर्मुखी हो चुका है। इस बहिर्मुखी आनंद प्राप्ति की उत्कंठा को ही इच्छा या डिजायर कहते हैं, जिससे बनी तीसरी परत मनोमय शरीर। मेरा मन नहीं है। ये मन जो है ये हृदय में विराजता है वैसे, और मन में रहते हैं आत्मा और आत्मा का बाप परमात्मा। आप और आपका बाप दोनों रहते हैं इस तीसरे कक्ष में, जिसका नाम है हृदय मनोमय शरीर। भिद्यते हृदय ग्रंथिस छिंदन्ते सर्व संशया क्षीयन्ति चास्य कर्माणि तस्मिन दृष्टे परावरे। जब हृदय ग्रंथि की सारी ग्रंथियां, सारी जो ब्लॉकेज हैं वो मिट जाएंगी, जो सारी आ, बंधन है वो टूट जाएंगे, तब आपको परमात्मा और आत्मा दोनों दिख जाएंगे। देख कौन रहा है? देख रहा है मन। किसको देख रहा है? देख रहा है आत्मा परमात्मा को। आपको देखने के लिए एक आईना चाहिए और एक ऑब्जेक्ट चाहिए और एक तीसरी चीज भी चाहिए जिसको कहते हैं लाइट। तो इसीलिए जो आप हैं वो दिखने के लिए कुछ माध्यम चाहिए, अन्यथा आप अपने को नहीं देख पाएंगे। इसीलिए मन और मस्तिष्क दिया गया है जो कि काम कर रहे होते हैं आ, मिरर और प्रकाश का। तो मन और मस्तिष्क यानी कि डिजायर और मस्तिष्क को इंटेलेक्ट या बुद्धि बोल लीजिए, वो काम कर रहे हैं आपका आईने और प्रकाश का। अगर मन में थोड़ी गंदगी होगी, मन में तरह तरह की वासनाएं होंगी, तो जो आपका फोटो बनेगा, पिक्चर बनेगा, वो क्लियर नहीं आएगा। उसी प्रकार अगर जो प्रकाश है वो थोड़ी धुंधली हो जाएगी या थोड़ी धीमी होगी, आ, उसमें ज़्यादा लक्स नहीं होगा, तो फिर वो ब्राइट अच्छा पिक्चर प्रोजेक्ट नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए ज़रूरी है कि मन निष्कलंक हो और मस्तिष्क विवेकपूर्ण हो, क्योंकि विनाश काले विपरीत बुद्धि।
तो मित्रों, ये तीसरा शरीर इच्छाओं से परिपूर्ण मन बन चुका है। अब इसको अपनी अनुभूति करनी है इच्छाओं की। तो इस अनुभूति के लिए वो प्राण से दोस्ती कर लेता है और जो शुरू में अव्यक्त रूप में चित्त में प्राण समाया हुआ था, अब वो जाकर प्राण में समा जाता है कि मैं तुम्हारे अंदर आ जाता हूँ, तुम जहाँ जहाँ जाओगी मैं तुम्हारे साथ साथ हो लूँगा। तो फिर आक्षिप्तो भुंज दंडे यथा उच्चलिति कंदुक, प्राणापान समाक्षिप्तस्तथा जीवो न तिष्ठति। जैसे ऊपर नीचे उठता बैठता गिरता उठता ये प्राण है, उसी प्रकार से चित्त भी उसके साथ ऊपर नीचे होता है। और यही कारण है कि कुंभक में अगर आप अपने वायु को कंट्रोल में करेंगे तो प्राण कंट्रोल में आती है और प्राण के अंदर जो चित्त है वो भी निष्कलंक या आत्मा बोल लो इसको, वो शांत हो जाता है और उसमें निस्पृहा जो क्रेविंग्स हैं वो खत्म हो जाती हैं। चले वाते चले चित्तम निश्चले निश्चलम भवेत, योगी स्थाणुत्वम आप्नोति ततो वायुम निरोधयेत। तो ये जान जाओ कि जब भी इस दुनिया में आते हो तो प्राण ही तुम्हारा मित्र है, प्राण ही तुम्हारा सखा है, क्योंकि प्राण ही तुम्हें वो सारी अनुभूतियाँ करा रहा है जिसके लिए तुम इस दुनिया में आए थे। अब उसमें प्रमाद छा जाए तो इसमें प्राण का क्या दोष? तुमने अपने आत्म, अपने चित्त से आत्मा बनाई और आत्मा से मनस बनाई। मनस में नाना प्रकार के इच्छाएँ आ गईं, जहाँ एक इच्छा थी शुरू में, अब हजार आ गईं, और एक पूरी होती है तो दो हजार और पैदा हो जाती हैं। ये जो सिक्लिकल कैटास्ट्रॉफिक चेन लिंक है, इसको कहते हैं इंद्रियों का जाल, इंद्रिय जाल। तो ये हो गई आपकी पांचवी शरीर। प्राण ने बनाए महाभूत, क्योंकि प्राण का तो काम ही है वाइब्रेशन, क्रिएशन, डिस्ट्रक्शन, ट्रांसफॉर्मेशन, रूपांतरीकरण, जन्म। इस तरह के कर्म करके प्राण ने बनाई प्रकृति। जब प्रकृति बनाई तो वो बनाई उन्होंने आठ तरीके से। भूमि रापो नलो वायु खम मनो बुद्धिरेव च अहंकार इत्यम में भिन्न प्रकृति रष्टा। कृष्ण बता रहे हैं अर्जुन को कि <clears throat> प्रकृति के क्या अंग है। तो उन्होंने पंच महाभूत बताए, भूमि रापो नलो वायु खम। फिर मनो बुद्धि रेव च अहंकार इत्यम भिन्न, मन बुद्धि और अहंकार ये तीन अलग हैं। तो जो अपर लेवल की प्रकृति है, उच्च प्रकृति, वो है मन, मनस, बुद्धि इंटेलेक्ट और अहंकार ईगो।
ईगो एक ऐसा गोंद है, एक ऐसा ग्लू है जो सटाता है आपकी इच्छाओं को प्राणमयी शरीर के साथ, ताकि आप में आए प्राण, आप में आए जान, जाने मन। जान है उसके अंदर मन है, तो जाने मन आते हैं जब प्राण, जान और मन दोनों साथ आ जाते हैं। तो ये बन गई आपकी सबसे बाहर के महाभूत, आ, जो लोअर प्रकृति है, fire, earth, air, water, ether, या फिर आ, पृथ्वी, जल, आकाश, अग्नि और एयर, वायु द्वारा। और जो मैंने बताया आपको फाइन या अपर प्रकृति है, वो हो गई मन, बुद्धि और अहंकार। चित्त कहाँ शब्द इस्तेमाल किया? क्योंकि प्रकृति का आइटम नहीं है, प्राण का आइटम नहीं है। प्राण से दोस्ती करके प्राण में विलीन होकर प्राण के मजे लेने आए थे भाई साहब, और अब देखिए कैसे फंसेंगे कर्म बंधन में। तो इन्होंने बनाई एक अंतिम शरीर ताकि अनुभूति कर सकें। दोस्ती तो कर ली प्राण के साथ, प्राण से जुट गए तो जान आ गई इनके शरीर में, बायोलॉजिकल लाइफ कह लीजिए। तत्पश्चात अब इनको अनुभूति करनी है सारी इच्छाओं की। इसके लिए इन महाभूतों को अनुभूति करने के लिए इन्होंने बनाई इंद्रियाँ। तो इसीलिए शिव संहित में आप देखेंगे, आ, बताते हैं कि हर एक महाभूत, हर एक तत्व एक प्रकार की इंद्रियों के साथ जुड़ा हुआ है। आकाश ध्वनि के साथ, वायु स्पर्श के साथ, अग्नि आकार के साथ, जल रसना के साथ और पृथ्वी ग्रहण और सूंघने के साथ। श्रोत्रम चक्षु स्पर्शनम रसनम घ्राणमेव च अधिष्ठाय मनश्चायम विषयानुपसेवते। ये सारे जो पाँच इंद्रियाँ हैं, देखने के, सुनने के, चखने के, सूंघने के, स्पर्श करने के, इसके ऊपर विराजता है मन और इसका आनंद लेता है आत्मा। तो ये जो सोल्जर हैं, पाँच सैनिक हैं, ये इंद्रियाँ हो गई और इनका ल्यूटिनेंट है मन और कमांडर इन चीफ हैं, आप समझ जाइए ये बुद्धि, और सबसे बड़े मिलिट्री जनरल हेड जो हो गए, आ, वो हो गए आत्मा। चित्त ने तो कभी बाहर के आनंद की अभिव्यक्ति रखी ही नहीं। बाहर बहिर्मुखी आनंद की प्राप्ति तो आत्मा का स्वरूप है, अंतर्मुखी आनंद चित्त है। तो इसीलिए ध्यान में आँखें बंद करके हम चाहते हैं कि जितनी हमारी आ, ये डिजायर्स हैं वो स्लोली स्लोली चली जाएँ।
तो ये बन गई आ, अंतिम शरीर जो मैंने बताया आपको, अन्नमयी कोश। तो मित्रों, जो स्थूल शरीर है वो दर्शाता है अन्नमयी कोश, इसलिए हमारा अन्नमयी कोश बना है महाभूतों से, पंच महाभूतों से, और वो इंद्रियाँ जो इसकी आभास करेंगी उनके द्वारा, ज्ञानेंद्रिय बोल लीजिए इनको, कर्मेंद्रिय बोल लीजिए इनको, तो ये सारी चीज़ें बनाती हैं अन्नमय शरीर। अब अन्न को, क्योंकि है तो ये प्राण का ही रूप, है तो ये प्रकृति का ही रूप, इसको चित्त या आत्मा के साथ जोड़ने के लिए जो गोंद है ना, वो कहलाई प्राणमय शरीर। अब इसके अंदर क्या है भाई? इसके अंदर तो वही वही चीज़ है जो डिफ्रेंशिएट हुई है। एक जो शिवचित से निकली आ, प्राण के प्रकोप में आके, वो कहलाई गई आत्मा। उसने बनाया विवेक या विजडम या बुद्धि, जिसमें पता था सही गलत का अंतर, जिसमें स्मरण शक्ति थी कि भाई पिछली बार ये हुआ है इसलिए ये नहीं करना है, और वो दृष्टा तो है ही अपने चित्त के समान। अब इसके ऊपर इच्छा शक्ति आ गई, अनुभूति करने की उत्कंठा उत्कंठा आ गई, तो ये जो है इसको कह दिया डिजायर या मन, जो कि हृदय को दर्शाता है, मनोमय शरीर। तत्पश्चात गोंद बना, तत्पश्चात इंद्रिया बनी ताकि महाभूत का स्पर्श कर सके, उसकी अनुभूति कर सके। तो मित्रों, आप समझ गए कि कैसे शिवचित प्राण शक्ति के साथ खेलता है और उसमें से विलीन होता है और विलय होता है। अव्यक्त से व्यक्त संसार बनता है और व्यक्त संसार पुनः अव्यक्त हो जाता है। तो आपको केवल ये याद रखना है कि प्रमाद तमस गुण के अंदर आकर जो ये डिजायर या इच्छाएँ हैं वो असीमित ना हो जाएँ, क्योंकि तब ध्यायतो विषयान पुंसा संगेश तेषु उपजायते, संगात संजायते कामा, कामात क्रोध अभिजायते, क्रोधात भवति सम्मोहा, सम्मोहात स्मृति विभ्रमा, स्मृति भ्रंशात बुद्धि नाशो, बुद्धि नाशात प्रणश्यति। ये स्मृति भ्रंशाद हो जाएगी अंततः। ये पाँच सोल्जर जो इंद्रिया वाले थे, इन्होंने गला काटा पहले अपने कमांडर का, मन का, तत्पश्चात उन्होंने सैबोटाज कर दिया इंद्रियों को। तो स्मृति भ्रंशाद कह रहे हैं, स्मृति का नाश, स्मृति हो गई बुद्धि। तो इसीलिए अगर बार बार सोचोगे ना, तो बुद्धि के द्वारा ही तुम अपनी बुद्धि को नाश कर रहे हो। इसीलिए प्लेजर्स, ये जो प्रेया होते हैं, मजे, जीने के हैं चार दिन, बाकी हैं बेकार दिन, ये जो टेंडेंसी रहती है यही कर्म बंधन को बढ़ाती है। एक तरीके का क्विक सैंड है कर्म बंधन। इंद्रियाँ धंसती चली जाती हैं और अपने साथ खींच लेती हैं ये मन और बुद्धि को भी, और साथ में बेचारा आत्मा वो भी धंसता चला जाता है। <coughs> इसीलिए आप सुनेंगे कि कई बार हम कहते हैं आ, महात्मा और दुरात्मा।
पर हम कभी नहीं कहते हैं महाचित और दुराचित, सच्चित आनंद शब्द है। दुर्चित आनंद तो कभी है ही नहीं, और ना ही सच्चित आनंद में आत्मा का वर्णन है। तो इसीलिए आपको समझना है कि सतचित आनंद ही आपका सुप्रीम अबोर्ड है। सच्चित आनंद आपका सच्चा स्वरूप है। आत्मा वो विभाजित स्थिति है जिसमें वो शिव शक्ति शिव चित्त से निकलकर प्राण शक्ति की अनुभूति करने व्यक्त संसार में आती है सृष्टि के समय, और जब इसका विनाश हो जाता है तो वो फिर से प्रलय कहलाता है और Prana और चित्त दोनों वापस चले जाते हैं। पर यह बहुत ज़रूरी है कि आप वासनाओं के चक्कर में ये अपने संस्कार लोड को ना बढ़ाएँ, क्योंकि जितने ज़्यादा बढ़ाएँगे उतना क्विक सैंड है ये कर्म बंधन, वो आपको इंद्रियों को धसाता चला जाएगा कर्म बंधन में। और कारण शरीर जो कि आत्मा और कर्म बंधन से बना हुआ है, वो भारी होता चला जाएगा और बहुत सारे जन्म लगेंगे ताकि आपके कर्म बंधनों का विनाश हो सके। आशा करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। जय श्री राम।